आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है in the given figure represent the head region of cockroach in which of the options all the four parts are labelled correctly. देखो, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो हमारे को हेड रीजन बताया गया है cockroach का, इसे हमें लेबल करना है विद द करेक्ट कोड्स के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि अगर हम ए रीजन की यहाँ पे देख पा रहे हैं cockroach के हेड पे, वो कहलाता है हमारा लैबियम रीजन। अगर हम लैबियम रीजन की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है behind the lies of first maxillary face के अंदर। अगर हम यहाँ पे मैक्सिलरी रेंज की बात करें cockroach की, तो हमें पता है ये कंसिस्ट होती है हेड रीजन्स के अंदर। जैसे कि हम बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो हम देख पा रहे हैं कि मीडियन फॉर्मेशन में प्रेजेंट होता है, जैसे हम यहाँ स्ट्रक्चर में देख पा रहे हैं। इसके साथ अगर हम बात करें ये लैबियम रीजन की, तो हम बोल सकते हैं ये फ्यूजन होता है ऑफ अपेंडेजेस रीजन का, क्योंकि जैसे कि हम इसके स्ट्रक्चर में देखें तो ये टू वे लोब के टाइप में प्रेजेंट होता है। इसी तरीके से हम बोल सकते हैं ये हिंड वॉल, जिसे हम बोलते हैं फ्लो रीजन, और प्री ओरल कैविटी को भी फॉर्म करता है। प्री ओरल कैविटी यहाँ पे इसलिए बोली गई है क्योंकि ये हेल्प करता है उनके टंगिन रीजन के अंदर। इसी तरीके से अगर हम बात करें आगे लैबियम रीजन की, तो हम बोल सकते हैं इसे लोअर लिप रीजन भी। ऐसे ही ये कंसिस्ट करता है डिफरेंट पार्ट्स को, जैसे हम बोलते हैं प्रोटोपोडाइट्स रीजन, एंडोपोडाइट रीजन और एक्सोपोडाइट रीजन्स के अंदर। तो हम बोलेंगे ए पार्ट जो होगा वो हमारा होगा लैबियम। ऐसे अगर हम बी पार्ट की बात करें तो जैसे कि हम स्ट्रक्चर में यहाँ पे देख पा रहे हैं लोब्ड फॉर्मेशन के लिए, वो होगा हमारा मैक्सिला। अगर हम मैक्सिला की बात करें तो वो एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है फ्रॉग के हेड रीजन का, जो अकर होता है हम जैसे कि देख पा रहे हैं इन दी पेयर्ड फॉर्म में। इसके साथ अगर हम इसके अरेंजमेंट की बात करें तो ये अरेंज्ड होता है बिहाइंड द मैंडिबल्स रीजन्स के अंदर। तो हम यह बोल सकते हैं ये मैक्सिला रीजन जो है एक पॉइंट कंसिस्ट करता है। जैसे कि हम बात करें इसके एंड पॉइंट की, तो हम देख सकते हैं एक शार्प रीजन्स बता रहा है, जिसे हम बोलते हैं पिंसर्स। ये पिंसर्स के अगर हम बात करें तो ये मैक्सिला रीजन का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो हेल्प करता है टू होल्ड द फूड। इसके साथ हम बोल सकते हैं ये डिफरेंट एक्टिविटी जैसे कि रिलीजिंग ऑफ फूड में भी काम देता है। अगर हम अब बात करें ऑप्शन सी की, तो हम बोल सकते हैं वो है हमारा लैब्रम रीजन। तो जैसे कि हम इस स्ट्रक्चर के अंदर देख पा रहे हैं लैब्रम रीजन के अंदर हमें ये एक लोब्ड फॉर्म में ही प्रेजेंट आ रहा है। इसी तरीके अगर हम लैब्रम रीजन की बात करें तो cockroach का लैब्रम रीजन हम बोल सकते हैं एक वर्टिकली रेक्टेंगुलर प्लेट की फॉर्मेशन करता है, जैसे कि हम इस स्ट्रक्चर में देख पा रहे हैं। ये रेक्टेंगुलर जो प्लेट है cockroach हेड के रीजन के अंदर, ये प्रेजेंट होती विद द मीडियन नॉच, जिसे हम बोलते हैं लोअर बॉर्डर की साइड, जैसे कि स्ट्रक्चर के अंदर हम देख पा रहे हैं। इसी के साथ हम बात करें, ये मूवेबल आर्टिकुलेट रीजन है जो लोअर मार्जिन के अंदर प्रेजेंट होता है। इस तरीके से हम बोल सकते हैं ये एक एंटीरियर वॉल का फॉर्मेशन कर देता है cockroach के हेड रीजन के अंदर, जो हम बोलते हैं ये एक रूफिंग का काम करता है और एक कैविटी जनरेट करता है जिसे हम बोलते हैं प्री ओरल कैविटी। इसी तरीके की अगर हम बात करें ऑप्शन डी की, तो हम बोल सकते हैं वो होगा हमारा मैंडिबल रीजन। तो जैसे कि हम स्ट्रक्चर के अंदर देख पा रहे हैं, मैंडिबल रीजन्स के अंदर जो cockroach के हेड पार्ट को कंसिस्ट कर रहा है बीनीथ द आई रीजन के अंदर, तो हम बोल सकते हैं लैब्रम के जस्ट ऊपर ही सिचुएटेड होता है, जैसे कि हम स्ट्रक्चर के यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये मैंडिबल रीजन की अगर हम बात करें तो ये प्रेजेंट होते हैं on the side of mouth region पे। इसी तरीके से हम बोल सकते हैं ये लैब्रम रीजन के बिहाइंड पार्ट में कंसिस्ट करता है। ये एक स्टाउट रीजन है, जैसे कि हम इसके स्ट्रक्चर को देख पा रहे हैं, जो हैवीली स्क्लेरोटाइज्ड है। और अपीयरेंस की अगर हम इसकी बात करें तो ये अपीयर होता है इन द ट्रायंगुलर शेप के जैसा। इसी तरीके से एक पॉइंटेड प्रोजेक्शन बनाता है, जैसे हम बोल सकते हैं इसके इनर एज के अंदर हमारे प्रेजेंट होंगे cockroach का टीथ रीजन, और हम बोल सकते हैं इसके अंदर एक कॉन्डाइल रीजन प्रेजेंट होता है। अगर हम कॉन्डाइल रीजन की बात करें इसके अंदर, तो हम बोल सकते हैं ये एक ओरिजिन साइट है जहाँ पे ओरल कैविटी का ओरिजिन स्टार्ट होता है cockroach के हेड रीजन के अंदर। इसी तरीके से इस टीथ के रीजन के अगर जैसे हमने बात करी थी यहाँ पे, इसके अबव पार्ट में हम बोलेंगे एक स्क्लेरोटाइज रीजन प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं प्रोस्थिका। इस प्रोस्थिका की अगर हम बात करें तो ये हेल्प करता है उसको ग्राइंडिंग में और बाइटिंग नेचर के अंदर। तो हम बोलेंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट मैच होगा ऑप्शन डी। इस तरीके से डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं different activity in the head of cockroach.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।